नमस्कार दोस्तों काफी लंबे समय के बाद पुर्णिया युनिवर्सिटी पार्ट 3 मार्क सीट को लेकर नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है काफी अच्छा खबर है जो भी छात्र छात्र है सेशन 2018 से 21 के हैं जिसको पार्ट 1 का भी मार्क सीट नहीं मिला होगा और पार्ट 3 का भी मार्क सीट जो है नहीं दिया गया है उसको लेकर एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है आज किस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे कहां से नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है साथ ही साथ कब मिलेगा सारी जानकारी जानेंगे तो वीडियो को आप पुरा जरूर देखिए, सबसे पहले गुगल पे आईए, टाइप कीजिए, study exam 399, सबसे उपर वाले website, study exam 399.com, आप हमारे official website पे आईएगा, यहाँ पर आपको yes type करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, university update में आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, कुछ इस परकार से खुल कर आता है, नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं, पुर्णिया यूनिवर्सिटी, part 1 और part 3, mark seat, आज से college में मिलना, so official notice दो है, आ गया है, official notice direct हम आपको download करके दिखाते हैं, जैसे यहाँ पर क्लिक कर इस तरह से notice download होता है, असना तक part 3, परिच्छा 2021, एवाँ असना तक part 1, परिच्छा 2019 का अंकप्रफ प्राप्त करने के सम्मद्द में, यह सूचना जारी किया गया, कहा गया है, कि अंकपत्र तयार कर लिया गया, यहाँ कि ready हो गया है, अपने college के परचार जाएंगे, college, यहाँ कि college के बाद जो 18 अगस्त से, यहाँ कि 17 अगस्त के बाद, 18 अगस्त से आपके college में मिलना शुरू हो जाएगा, यही चीज को यहाँ पर website प्रिच्छ किया गया है, mark sheet लेते समय, आपको कौन-कौन से document से लगेंगे, इसे कि नामंकन का receive लग जाएगा, part 1 का ले रह doubts लग जाएगा, तो 17 यहाँ पर mentions कर दिया गया है, 18 से 21 वाले student को ही, part 1 और part 3 का mark sheet अभी दिया जा रहा है, और किसी भी सस्तर का notification जारी नहीं किया गया, जैसे ही की जाती है, तो हमारी इस website के मादियम से, YouTube चैनल के मादियम से, जानकारी दे दी जाएगी, तो पुर्णिया युनिवर्सिटी की latest update के लिए हमारी इस YouTube चैनल को आप जरूर subscribe कीजिएगा, साथी साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में share कीजिएगा, वीडियो समंदित कोई भी सवाल सुझाब हो, comment section में आप में जरूर comment कीजिएगा, thank you for watching this video.